Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. तो जैसा कि रेडिएशन फिजिक्स में हमने लास्ट लेक्चर में एक नया टॉपिक स्टार्ट किया था जिसका नाम था Electromagnetic Induction. उसी टॉपिक को आज हम कंटिन्यू करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे इलेक्ट्रो दैट मीन्स चार्जेस या फिर इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक दैट मीन्स यहाँ पे चुंबकीय, इन दोनों प्रॉपर्टीज़ की एक साथ हम बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमने यहाँ पे डिस्कस किया था ईएमएफ के बारे में, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स दैट मीन्स ऐसा फोर्स जो क्या कराए, इलेक्ट्रॉन्स का मोशन कराए, दैट मीन्स करंट का प्रोडक्शन कराता है। ठीक है, उसे ईएमएफ कहा जाता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहा जाता है। और इंड्यूस्ड ईएमएफ कौन सा होता है, जब किसी भी कोयल में या फिर किसी भी कंडक्टर में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, उसके कारण अगर कोई भी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स उत्पन्न हो रहा है तो वो कहलाएगा इंड्यूस्ड ईएमएफ, और उसके बाद में जो करंट उत्पन्न होगा वो कहलाएगा इंड्यूस्ड करंट। ठीक है, और जो ये प्रोसेस है दैट मीन्स कि जब अपन किसी भी कंडक्टर में या फिर किसी भी कोयल में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं तो उसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होता है और इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस होता है। ये प्रोसेस, ये घटनाक्रम, ये फिनोमेना ही क्या कहलाता है आपका, Electromagnetic Induction कहलाता है। और इस Electromagnetic Induction के फराडे के एक्सपेरिमेंट के बारे में भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। फराडे के एक्सपेरिमेंट में क्या था कि फराडे ने एक कोयल ली थी, उस कोयल को गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट किया था। गैल्वेनोमीटर से उसे कनेक्ट इसलिए किया था ताकि उसमें जब भी करंट उत्पन्न हो तो हमें उसका पता चल जाए, दैट मीन्स गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन देगा और जिससे हमें पता चलेगा। तो गैल्वेनोमीटर आपको करंट के इंडिकेशन के बारे में बताता है। अब आप क्या करते हो कि कोयल के पास में मैग्नेट को लेके जाते हो कभी तो, और कभी मैग्नेट को दूर लेके जाते हो। तो जैसा कि आपको पता है कि मैग्नेट के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड होता है, जैसे आप पास लेके जाओगे तो वो कोयल के अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और जैसे ही आप उसको दूर लेके जाओगे तब भी क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होगा। और जैसे जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होगा, जो आपकी कोयल है उसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगा और उसके बाद में इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होगा, और इसी करंट के कारण आपका गैल्वेनोमीटर आपको डिफ्लेक्शन दिखाएगा। ठीक है, और जैसा कि हमने यहाँ पे पढ़ा था कि जब तक हम मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं करते तब तक इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस नहीं होता है और ना ही इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होता है। दैट मीन्स इंड्यूस्ड करंट के लिए और इंड्यूस्ड ईएमएफ के लिए मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होना बहुत ज़रूरी है।
फराडे के एक्सपेरिमेंट में हमने एक चीज़ और भी पढ़ी थी कि ज़रूरी ही नहीं है कि हम मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करने के लिए वहाँ पे मैग्नेट ही काम में लें, हम वहाँ पे एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट भी काम में ले सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिक करंट किसी भी कंडक्टर में फ्लो होता है तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है। अपने को चाहिए मैग्नेटिक फील्ड, चाहे वो आप मैग्नेट से लो या फिर आप किसी भी कंडक्टर से लो। तो जब आप कंडक्टर में करंट फ्लो कराओगे तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड, दैट मीन्स वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा। अब जैसे वो मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो वो कांस्टेंट रहेगा, बट जैसे आप उस कंडक्टर में जो करंट फ्लो हो रहा है उसके सर्किट के स्विच को ऑन ऑफ करते हो तो ऑन ऑफ करने से क्या होगा, वो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा, और मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने के कारण में जो पास में जो दूसरी कोयल रखी हुई है उसमें क्या होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगा और इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होगा। तो ये जो पूरा घटनाक्रम था ये किसका था, आपका Electromagnetic Induction का था। अब अपन जो आज का जो अपना मेन टॉपिक है वो यहाँ पे रहेगा लॉ ऑफ Electromagnetic Induction. कल आप लोगों ने दो चीज़ें पढ़ी थी, एक तो फराडे का एक्सपेरिमेंट जिसमें फराडे ने यह बताया कि जैसे जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करोगे जैसे वैसे करंट उत्पन्न होगा। दूसरा हमने लेंज के अकॉर्डिंग उस करंट की डायरेक्शन के बारे में पता लगाया था, ठीक है, कि डायरेक्शन कैसे होगी जब अपन किसी भी मैग्नेट को पास में लेके जाते हैं तो वो ओपोज करता है। दैट मीन्स अगर नॉर्थ पोल को लेके जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या होगा, नॉर्थ पोल क्रिएट होगा, उसका ओपोज करेगा। ये चीज़ें हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस करी थी। तो ऑब्वियस सी बात है आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे अपना जो मेन टॉपिक है वो है laws of Electromagnetic Induction, that means Electromagnetic Induction के नियम। तो अब अगर Electromagnetic Induction के लॉ और नियम की बात की जाए तो यहाँ पे अपने मेन दो लॉ आते हैं, एक फराडे का नियम और दूसरा लेंज का नियम, ठीक है। अब फराडे का नियम क्या बताता है और लेंज का नियम क्या बताता है वो चीज़ें हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे। वैसे दोनों चीज़ें हम जो अपना फराडे का एक्सपेरिमेंट था उसमें डिस्कस कर चुके थे, बट यहाँ पे अगर अलग से आपको इनके लॉज के बारे में पूछा जाए तब आपको क्या बताना है। फराडे का लॉ सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे। A change of magnetic flux through a circuit causes an electromotive force to be induced in the circuit. जैसा कि फराडे के एक्सपेरिमेंट में फराडे ने बताया था, वही फराडे का नियम था। फराडे क्या बताता है कि a change of magnetic flux through a circuit, अगर किसी भी सर्किट में आप मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कराते हो, causes an electromotive force to be induced in the circuit. उस सर्किट के अंदर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स प्रोड्यूस होने का कारण क्या होता है, वो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करना। दैट मीन्स अगर आप किसी भी सर्किट में मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करते हो तो उसके कारण या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने के कारण उस सर्किट में E M F electromotive force induced होगा और उसके बाद में क्या होगा, इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होगा।
The magnitude of the induced EMF is proportional to the rate of change of the magnetic flux and to the area of the circuit. अब फराडे आपको ये बताता है कि the magnitude of the induced EMF, that means जो आपका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स वहाँ पे उत्पन्न हुआ उसका परिमाण मैग्नीट्यूड कितना होगा या फिर किससे रिलेट करता है वो, दैट मीन्स अपन कौन सी चीज़ बढ़ाएँगे तो वो बढ़ेगा और कौन सी चीज़ अगर अपन कम करते हैं तो आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होगा। Is proportional to the rate of change of magnetic flux, that means वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की रेट के, मैग्नेटिक फ्लक्स के बदलने की दर के। जितनी तेज या फिर जितनी ज़्यादा दर से मैग्नेटिक फ्लक्स को आप बदलोगे उतना ही ज़्यादा ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स उत्पन्न होगा। And to the area of the circuit, और जो सर्किट का जो एरिया है, जो क्षेत्रफल है, उसके भी वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। दैट मीन्स अगर सर्किट का एरिया बढ़ेगा दैट मीन्स इंड्यूस्ड ईएमएफ की मात्रा भी या फिर परिमाण की बात की जाए, मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो वो बढ़ेगा। और अगर सर्किट का एरिया कम है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी कम होगा। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ों के बारे में डिस्कस किया अभी जस्ट। फराडे के लॉ केवल आपको यही बताता है कि किस तरीके से जब अपन मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं तो सर्किट में इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होता है, और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ किस किस से रिलेट करता है। तो अपन ने रिलेशन इसका पढ़ा है कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है rate of change of magnetic flux, magnetic flux के बदलने की दर और एरिया ऑफ द सर्किट के। अब अपन बात करते हैं अपना लेंज का लॉ। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि लेंज का लॉ आपको करंट की डायरेक्शन के बारे में बताता है। जब आप वहां पे क्या लेके आते हो, मैग्नेट को पास में लेके आते हो कोयल के, या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कराते हो, तो उस कंडीशन में उस कोयल में कौन से डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा ये आपको कौन बताएगा, लेंज का नियम बताएगा। ठीक है, the induced EMF is in such a direction, जो करंट प्रोड्यूस हुआ है जिसके कारण दैट मीन्स जहां पे ईएमएफ इंड्यूस हुआ है, ठीक है, the induced EMF is in such a direction, वो इस डायरेक्शन में होगा that it always opposes the change of magnetic flux which induced the EMF. इस लाइन को मेन लाइन है आपके लेंज के लोग की, इसको अच्छे से समझना, दोबारा से समझा देता हूँ। होता क्या है, जैसे मैंने आपको बता दिया कि ओपोज करता है वहां पे। अब ओपोज करेगा किसका, मैग्नेटिक फ्लक्स का। वो कैसे करता है, the induced EMF is in such a direction, induced EMF की डायरेक्शन इस प्रकार होगी दैट इट ऑलवेज ओपोज, वो हमेशा प्रतिरोध करेगा किसका, the change of magnetic flux which induced the EMF. That means कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स में जो चेंज हो रहा था जिसके कारण ईएमएफ इंड्यूस्ड हुआ था, उसी का वो क्या करेगा, ओपोज करेगा।
ठीक है। The induced EMF is in such a direction, induced EMF की डायरेक्शन इस प्रकार होगी कि वो हमेशा प्रतिरोध करेगा उस मैग्नेटिक फ्लक्स का जिसके कारण अभी जो इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न हुआ था, ठीक है। Let phi be the magnetic flux linked with the coil, that means वो जो कोयल जिसमें मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा, हमने उसके लिए फाई मैग्नेटिक फ्लक्स को फाई कंसीडर किया है कि वो फाई है, ठीक है। Of N turns and the induced EMF E is given by, जो भी कोयल है उस कोयल में एन तो टर्न है और ईएमएफ कितना प्रोड्यूस हो रहा है, स्मॉल ई प्रोड्यूस हो रहा है, और उसमें से जो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है या फिर जो लिंक है उसके थ्रू वो फाई है। तो उस वक्त ई की वैल्यू क्या होगी, दैट मीन्स ईएमएफ की वैल्यू क्या होगी, E is equal to minus D phi by D T. D phi by D T यहाँ पे क्या बता रहा है, change of magnetic flux per unit time, time के अकॉर्डिंग मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होने की दर। तो ये चीज़ तो आपको किसने बता दी थी, फराडे ने बता दी थी कि अगर आप मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज करोगे तो वो क्या होगा, ईएमएफ को प्रोड्यूस करेगा। तो E is equal to D phi by D T क्या है यहाँ पे, फराडे के अकॉर्डिंग है, बट अपने यहाँ पे माइनस साइन लगाया है। ये माइनस साइन ही आपको क्या, किसको डिनोट करता है, लेंज के नियम को डिनोट करता है, बिकॉज माइनस साइन आपको यहाँ पे बताता है फर्स्ट लाइन के बारे में कि इंड्यूस्ड ईएमएफ की जो डायरेक्शन है वो इस प्रकार होगी कि वो हमेशा ओपोज करेगा मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को जिसके कारण ईएमएफ इंड्यूस्ड हुआ है। तो यहाँ पे माइनस साइन या फिर ये जो नेगेटिव डायरेक्शन है ये आपके लेंज के नियम को शो कर रही है। तो अभी जैसा हमने ईएमएफ निकाला वो केवल एक टर्न का था, दैट मीन्स कोयल में जो टर्न्स होते हैं नंबर ऑफ टर्न्स, वहाँ पे एक टर्न की ही बात की है। अब अपन बात करते हैं एन नंबर ऑफ टर्न्स। अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो क्या होगा, E is equal to minus D phi by D T into N, हम इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, सिंपल सा है। Here negative sign represent the Lenz law, यहाँ पे जो नेगेटिव साइन है यही क्या बता रहा है, लेंज के लॉ की, दैट मीन्स लेंज के लॉ को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे लास्ट लाइन में जो लेंज की स्पेलिंग है वो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, इसको एल ई एन जेड कर लेना, ठीक है, लेंज लॉ। तो लेंज का लॉ आपको क्या बता रहा है यहाँ पे, करंट की डायरेक्शन के बारे में बता रहा है, और वो करंट की डायरेक्शन क्या होती है, दैट इट ऑलवेज अपोजेज, वो हमेशा प्रतिरोध करेगी उस मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को जिसके कारण ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ था। Now we will discuss about the Flemings right hand rule.
हमने इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म में एक डिस्कस किया था फ्लेमिंग्स के लेफ्ट हैंड रूल के बारे में। वहाँ पे शॉर्ट नोट मैंने आपको एक बताया था एफ बी आई, एफ से फोर्स, बी से मैग्नेटिक फील्ड और आई से करंट, ठीक है, थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर। तो इसी तरीके से आपका एक फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल है। अब राइट हैंड रूल क्या बताता है या फिर राइट हैंड रूल में क्या होगा, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे भी वहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड हमने काम में लिया था, यहाँ पे राइट हैंड काम में लेंगे, चीज़ें वही होंगी, थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर, और इन तीनों को अपने को क्या अरेंज करना होगा, 90 डिग्री के एंगल पे इन अरेंज करना होगा। दैट मीन्स एक दूसरे के लंबवत रखना होगा, परपेंडिकुलर रखना होगा। और फिर ये क्या करते हैं कि जो आपका Flemings लेफ्ट हैंड रूल है उसमें तो वो डिनोट करते हैं फोर्स को, मैग्नेटिक फील्ड को और करंट की डायरेक्शन को। यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि किन किन चीज़ों को शो करेंगे। The direction of the induced EMF may be predicted by the Fleming's right hand rule. That means को जो इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होता है उसकी डायरेक्शन को हम फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल के द्वारा भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। प्रेडिक्ट का मतलब अनुमानित करना, ठीक है, अनुमान लगाना। अब किस तरीके से करेंगे, टू अप्लाई दिस रूल, इस रूल को अप्लाई करने के लिए once right hand is arranged, right hand को हमें अरेंज करने होगा किस तरीके से, सो दैट द थंब, इस तरीके से कि जो अपना थंब है वो और the forefinger and the middle finger are all being at right angle to each other. Forefinger, thumb and middle finger तीनों एक दूसरे के लंबवत होनी चाहिए, 90 डिग्री के कोण पे होनी चाहिए। जैसे आप इनको अरेंज करते हो तो अब अपन डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या शो करेंगे। If the thumb denotes the motion, अगर थंब आपका क्या डिनोट कर रहा है यहाँ पे, मोशन को डिनोट कर रहा है, ठीक है, of the conductor, the forefinger denotes the magnetic field, और फोर फिंगर किसको डिनोट कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड को डिनोट कर रही है। तब then the middle finger shall denotes the direction of induced E M F. तो उस वक्त जो मिडल फिंगर होगी वो इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन को शो करेगी। एक बार दोबारा से समझ लो कि अगर थंब, यहाँ पे अगर की बात हो रही है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, पहले थंब और फोर फिंगर की ही बात करेंगे हम। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना, पेपर के अंदर एग्जाम में ऐसे मत लिख देना यहाँ पे कि मिडल फिंगर इसको शो करेगी, फोर फिंगर इसको शो करेगी और थंब इसको शो करेगा। वो वे आपका लिखने का गलत हो सकता है, वहाँ पे एग्जामिनर आपके नंबर काट सकता है। तो इसका जो लिखने का वे है वो इस तरीके से होगा कि अगर थंब कंडक्टर के मोशन को शो कर रहा है और फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को शो कर रही है, तब उस वक्त मिडल फिंगर किसको शो करेगी किसको शो करेगी? इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन को शो करेगी। जैसा कि आप डायग्राम के थ्रू समझ सकते हो, यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर, तीनों 90 डिग्री के एंगल पे अरेंज की गई है, एक दूसरे के लंबवत है, 90 डिग्री का कोण है तीनों के बीच में। तो अब अपन यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि अगर thumb motion of the conductor को शो करता है और फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को शो करती है, तो मिडल फिंगर इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन को शो करेगी। तो दोनों चीज़ें डिस्कस कर ली अपन ने, फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल भी डिस्कस कर लिया और Flemings का राइट हैंड रूल भी। Flemings का लेफ्ट हैंड रूल आपको क्या बताता है? फोर्स की डायरेक्शन के बारे में बताता है। Flemings का लेफ्ट हैंड रूल बताता है कि जब फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन शो करे और मिडल फिंगर करंट की डायरेक्शन को शो करे, तो उस वक्त आपका थंब फोर्स की डायरेक्शन को शो करेगा। और Flemings का राइट हैंड रूल आपको बताता है कि जब थंब मोशन को शो करे और फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को शो करे, तब उस वक्त मिडल फिंगर इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन को शो करेगी। यही आपका Flemings का राइट हैंड रूल है। तो ये आपके Flemings का राइट हैंड रूल और लेफ्ट हैंड रूल हुए। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। तो नेक्स्ट टॉपिक में जैसा कि अभी अपन ने यहाँ पे डिस्कस की Electromagnetic Induction की, कि ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है, induction that means induced EMF, induced current, change in magnetic flux, then induced EMF और then induced current. तो अब अपन यहाँ पे बात करेंगे सेल्फ Induction की। अब सेल्फ Induction क्या होता है, तो इसको समझने से पहले अपन दो चीज़ें समझते हैं यहाँ पे। That means दो टॉपिक है अपने, एक है आपका सेल्फ Induction और एक है आपका Mutual Induction। सेल्फ जो कि खुद के थ्रू होता है, ठीक है, उसमें that means आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है। म्यूचुअल जिसमें आपको एक दूसरी डिवाइस की या फिर किसी और की हेल्प चाहिए होती है, वो क्या होता है आपका म्यूचुअल होता है। इंडक्शन, यहाँ पे Electromagnetic Induction की ही बात की जा रही है। तो अब सेल्फ में क्या होगा, इन ए सिंगल कोयल, यहाँ पे केवल और केवल सिंगल कोयल होगी, ठीक है, और कोई नहीं होगा। If there is a change in the magnetic flux, अगर हम उसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज करते हैं, an EMF will be induced in the same coil, तो क्या होगा, उसी कोयल में, जिस कोयल में आपने मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज किया है उसी कोयल में ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा, ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। This phenomena is known as self induction. तो ये जो घटनाक्रम है, ये जो फिनोमिना है, यही क्या कहलाता है, सेल्फ Induction कहलाता है। That means किसी भी कोयल में जब अपन मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं तो उस मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने के कारण जब उसी कोयल में इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होता है तो वो प्रोसेस, वो घटनाक्रम ही सेल्फ Induction कहलाता है। अब इसका हम देखते हैं यहाँ पे मैथमेटिकल। मैथमेटिकल में क्या होगा, कंसीडर अ कोयल, आप एक कोयल मान के चलते हो जिसमें एन टर्न है, Carrying a current of I, जिसमें से आई करंट प्रवाहित हो रहा है। Let phi be the magnetic flux linked with the coil. तो उस कोयल में कितना मैग्नेटिक फ्लक्स है, फाई है। ऑब्वियस सी बात है, करंट जब उसमें से बहेगा तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड, फील्ड उत्पन्न होगा और मैग्नेटिक फील्ड होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स होगा। तो यहाँ पे अपन ने तीन चीज़ें कंसिडर कर ली कि एन तो नंबर ऑफ टर्न्स है, आई करंट वहाँ पे फ्लो हो रहा है और फाई उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स है। Then phi is directly proportional to the I. तो यहाँ पे क्या होगा, फाई आपका आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, that means magnetic flux current के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ऑब्वियस सी बात है, जितना ज़्यादा आप करंट फ्लो कराओगे उतना ही ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा और उतना ही ज़्यादा वहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस होगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो सीधा सीधा क्या कर रहा है, करंट से रिलेट कर रहा है और करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। And the induced E M F E is given by, अब क्या हो रहा है वहाँ पे, अगर आप मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कराते हो तो मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कराने से क्या होगा, ई एम एफ इंड्यूस्ड होगा और उसको हमने स्मॉल ई से डिनोट किया। तो अब अपन बात करते हैं कि स्मॉल ई किससे रिलेट करेगा। E is equal to minus D phi by D T, ये अपन ने फॉर्मूला पढ़ा था लेंज के लॉ में, ठीक है। ई एम एफ क्या होता है, that means minus D phi by D T. अब जैसा कि अभी आपने यहाँ पे डिस्कस किया, phi is directly proportional to the I, तो जैसा कि फाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई के, तो यहाँ पे अपना नेक्स्ट डेरिवेशन की नेक्स्ट लाइन होती है E is directly proportional to the minus D I by D T. हमने फाई को किससे रिप्लेस कर दिया, आई से रिप्लेस कर दिया। जैसे हम फाई को आई से रिप्लेस करते हैं, इक्वल टू के साइन की जगह आपका यहाँ पे क्या आ गया, प्रोपोर्शनलिटी का साइन आ गया। अब जैसे ही हम इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाएँगे तो हमने यहाँ पे एक कांस्टेंट रखा है L, E is equal to minus L D I by D T. तो यहाँ पे तीन चीज़ें आ गई आपके, एक आपका करंट, ठीक है, that means current के चेंज होने की दर, एल और ई। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे एल क्या है। Where L is a constant called coefficient of self inductance या फिर सेल्फ इंडक्शन। जो यहाँ पे सेल्फ इंडक्शन हो रहा है उसका गुणांक है, ये कांस्टेंट है एल और सेल्फ इंडक्शन का गुणांक है। The self inductance of a coil is the E M F induced in the coil when the current changes at the rate of 1 ampere per second. तो जैसा कि हमने स्टार्टिंग में लिखा E is equal to minus D phi by D T, तो उसके अकॉर्डिंग अपने को पता चल रहा है कि ई एम एफ की वैल्यू क्या होगी, मैग्नेटिक फ्लक्स के, that means जो आपकी मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की दर है उसके बराबर होगी। अब वो कैसे होता है, the self inductance of a coil, किसी भी कोयल का जो सेल्फ इंडक्शन है is the E M F induced, वो क्या होगा, इंड्यूस्ड ई एम एफ होगा। आपका जो लास्ट फॉर्मूला है E is equal to minus L D I by D T, वहाँ से अगर हम पता करें तो अगर ई और एल कब बराबर होगा वो चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं। एल क्या है आपका, सेल्फ इंडक्टेंस है, ठीक है, और ई आपका है ईएमएफ। तो अपन बात करते हैं the self inductance of a coil is the EMF. Self induction, inductance क्या होगा? ईएमएफ होगा। कब होगा? In the coil when current changes at the rate of 1 ampere per second. जब आपका जो वहां पे करंट बदल रहा है, D I by D T की वैल्यू है वो क्या हो, 1 ampere per second. That means D I की वैल्यू 1 एम्पियर है और डी टी की वैल्यू 1 सेकेंड है, तो वहां पे उसकी वैल्यू क्या हो गई, 1 हो गई। और जैसे ही वो वैल्यू 1 होती है फॉर्मूले में तो आपका E is equal to minus L हो जाता है। That means induced E M F self inductance के बराबर हो जाता है, ठीक है। The unit of self induction is henry. Self induction की यूनिट क्या होती है? हेनरी होती है। अब अपन बात करते हैं 1 हेनरी की। 1 henry is the inductance of the circuit. 1 henry उस सर्किट का इंडक्टेंस है in which an E M F of 1 volt is induced, जिसमें इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कितना उत्पन्न हो रहा है, 1 वोल्ट उत्पन्न हो रहा है। और वो भी कब हो रहा है, जब उसमें जो करंट चेंज हो रहा है उसकी दर क्या है, 1 ampere per second. That means 1 henry की दोबारा से एक बार समझ लेना, 1 हेनरी सेल्फ इंडक्टेंस तब होता है जब ईएमएफ कितना प्रोड्यूस हो, 1 वोल्ट प्रोड्यूस हो, और वो भी कब, जब आपका करंट जो बदल रहा है वहां पे करंट के चेंज होने की दर है वो कितनी हो, 1 एम्पियर पर सेकेंड हो, तो उस वक्त इंडक्टेंस कितना कहलाएगा, 1 हेनरी कहलाएगा। दैट मीन्स 1 हेनरी के लिए दो कंडीशन है, ईएमएफ कितना होना चाहिए, 1 वोल्ट होना चाहिए, और करंट के चेंज होने की जो रेट है या फिर जो करंट के चेंज होने की जो दर है वो आपकी होनी चाहिए 1 एम्पियर पर सेकंड। अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल होती है तो उस वक्त उस सर्किट का जो सेल्फ इंडक्टेंस होगा वो क्या होगा, 1 हेनरी होगा। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, यहाँ पे केवल एक ही कोयल दर्शाई गई है, एक ही कोयल में हम करंट फ्लो कर रहे हैं। अब अपन बात करते हैं अपने Mutual Induction की। अब Mutual Induction में क्या होगा, जैसा कि अपन यहाँ पे डायग्राम से ही समझ लेते हैं, अपने पास यहाँ पे दो कोयल आ चुकी हैं, ठीक है। और जैसे ही दो कोयल आती हैं तो एक बार आप दोबारा से रिमाइंड करो फराडे के एक्सपेरिमेंट को। फराडे के एक्सपेरिमेंट में हमने स्टार्टिंग में मैग्नेट ली थी, लेकिन सेकंड में अपने क्या लिया लिया था, कोयल ले ली थी। दैट मीन्स दो सर्किट लिए थे, एक प्राइमरी सर्किट होता है और एक अपना सेकेंडरी सर्किट होता है। एक सर्किट में आप करंट फ्लो कराते हो, करंट को चेंज कराते हो, और दूसरे के अंदर आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होता है। उसी प्रोसेस को हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं। दैट मीन्स उसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, Mutual Induction कहा जाता है। When two coils are placed very close to each other, जब हम दो कोयल को बहुत पास पास में रखते हैं, the magnetic flux change in one coil. पहली कोयल की अगर बात की जाए, अगर उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो Induces an EMF in the other coil तो वो क्या करेगा? दूसरी कोयल के अंदर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स प्रोड्यूस करेगा, इंड्यूस करेगा। This phenomena is called mutual induction और यही फिनोमिना, यही घटनाक्रम क्या कहलाता है? Mutual Induction कहलाता है। That means जब आप दो कोयल्स को पास पास रखते हो और एक कोयल में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने के कारण अगर दूसरी कोयल में इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न हो तो वो घटनाक्रम, वो प्रोसेस, वो फिनोमिना क्या कहलाता है? Mutual Induction कहलाता है। कंसिडर टू कोयल्स, आपने दो कोयल मान के चलते हो आप, एक पी है और एक एस है, placed close to each other, दोनों एक दूसरे के पास पास रखी हुई हैं। If a current is passing through P, यहाँ पे आई मिसिंग है, आई लिख लेना। If a current capital I is passing through P, अगर हम पी से क्या कर रहे हैं, करंट I को पास कराते हैं, a change in magnetic flux take place, वहाँ पे क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होगा। This will produces an EMF in the coil P, इससे क्या होगा कि पी में ही क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा और पी में ही ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। That means यहाँ पे बात हो रही है सेल्फ इंडक्शन की। सबसे पहले पहले सेल्फ इंडक्शन की प्रोसेस होगी, then किसकी होगी आपकी, Mutual Induction की। अगर अपन अकेला पी को लेके चलें तो यहाँ पे सेल्फ इंडक्शन होगा। जैसे आप कोयल के अंदर करंट फ्लो कराओगे, कोयल में मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने के कारण वहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होगा और इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होने के कारण प्रोसेस हो गई आपकी सेल्फ इंडक्शन की। This will produces an EMF in the coil P which in turn induces an EMF in the coil S. तो जैसे ही आपकी पी में क्या होगा, यहाँ पे ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, वो क्या करेगा, एस में आपका ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, अब वो एस में ईएमएफ प्रोड्यूस बाद में होगा, पहले किसमें होगा, पी में ही होगा, जो प्राइमरी कोयल है आपकी जिसमें आप करंट फ्लो करवा रहे हो। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ये आपकी क्या कहलाती है, Mutual Induction कहलाती है। अब अपन बात करते हैं इसके मैथमेटिकल की। That means कि जब हम करंट आई फ्लो कराते हैं, ई ईएमएफ उत्पन्न होता है, तो जो आपकी सेकेंड कोयल है उसमें क्या होगा। Let phi one be the flux in the coil P. अपन बात करें कि पी कोयल में आपका मैग्नेटिक फ्लक्स कितना है, फाई वन है। Due to the current I one flowing in it, that means कि आपकी जो पी जो प्राइमरी कोयल है यहाँ पे जिसमें आपने स्टार्टिंग में करंट दिया, अगर उसमें I one current flow हो रहा है और उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स आपने कितना बताया है, phi one flowing in it, and phi two be the flux induced in the coil S, और कोयल एस में आपका जो मैग्नेटिक फ्लक्स उत्पन्न हो रहा है वो कितना है, फाई टू है, due to phi one in the coil P. That means कि पी कोयल में अगर फाई वन है तो उसके कारण एस कोयल में क्या होगा, फाई टू होगा, और पी कोयल में जो करंट फ्लो रहा है वो कितना है, I one है।
ये आप यहाँ पे मान के चल रहे हो। तो then phi two is directly proportional to the I one, तो आपका क्या होगा, फाई टू सीधा का सीधा I one से रिलेट करेगा। That means कि जो एस कोयल में जो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है या फिर जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस हो रहा है वहाँ पे, वो सीधा किससे रिलेट करेगा, I one. That means P coil में जो करंट आप फ्लो करा रहे हो, that means अगर वो आप करंट ज़्यादा फ्लो कराओगे तो फाई वन बढ़ेगा और फाई वन बढ़ेगा तो फाई टू बढ़ेगा। That means phi two directly relate करेगा I one से। Phi two directly proportional to the M I one. अब यहाँ पे एम क्या है आपका, फिर से कांस्टेंट आता है। Where M is a constant called coefficient of mutual induction. इसको क्या कहा जाता है, Mutual Induction का गुणांक कहा जाता है। फॉर the two coils, दोनों कोयल्स के लिए। If E one and E two the induced E M F in P and S, और पी और एस के अगर इंड्यूस्ड ई एम एफ की बात की जाए तो पी के लिए आपका इंड्यूस्ड ई एम एफ हम मान के चलते हैं ई वन और एस के लिए हम मान के चल रहे हैं ई टू, तो इनकी वैल्यू क्या होगी, E two is equal to minus D phi two by D T. E two की अगर बात की जाए तो वो होगा minus D phi two by D T, ठीक है। और जैसा ही अभी अपन ने डिस्कस किया कि फाई टू क्या है, एम आई वन यहाँ पे, तो अपन इस फॉर्मूले को नेक्स्ट लिख सकते हैं E two is equal to minus M D I one by D T. यहाँ पे एम होगा आपका Mutual Induction का कोफिशिएंट, गुणांक, I one current flow in the primary coil, that means P coil, ठीक है। और अगर D I one D T की बात की जाए तो जो आपका प्राइमरी कोयल में जो करंट फ्लो हो रहा है उसके चेंज होने की दर क्या कहलाएगी, D I one by D T. जैसे जैसे वो डायरेक्टली रिलेट करती है आपकी ई टू से, ठीक है, जैसे जैसे उसमें चेंज आएगा उसी के थ्रू आपके E two, that means E M F in the second coil, E M F in the S coil, ठीक है। यहाँ पे आपके पास अपन ने जो कंसिडरेशन किए हैं वैल्यू के वो थोड़े ज़्यादा हैं, उसमें कंफ्यूज ना हो। जो आपकी पी कोयल है उसमें जो करंट फ्लो होगा वो I one होगा, वहाँ पे E M F E one होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स फाई वन होगा, ठीक है। अगर सेकंड कोयल की बात की जाए तो सेकंड कोयल में आपका E M F E two होगा, ठीक है, और मैग्नेटिक फ्लक्स फाई टू होगा। Hence the coefficient of mutual induction of the given pair of coil is equal to the EMF induced in the one coil when the current through the other coil changes at the rate of 1 ampere per second. यहाँ तो यहाँ पे जो अपना लास्ट फॉर्मूला था E is equal to minus M D I one by D T, तो इस फॉर्मूले को इसने यहाँ पे थ्योरेटिकली आपको बताया है, इसको समझना अच्छे से। Hence the coefficient of mutual induction of the given pair of the coil, जो आपको कोयल का पेयर दिया गया है उसका जो Mutual Induction का जो कोफिशिएंट है that means M, ठीक है, इज इक्वल, वो किसके बराबर होगा, to the E M F induced in one coil. एक कोयल में जो ई एम एफ प्रोड्यूस हो रहा है उसके इक्वल होगा। That mean M is equal to the E two. अपन ने बात की लास्ट फॉर्मूले में E T is equal to minus M, ठीक है, तो वहाँ पे अपन ने बात की एम ई टू के बराबर होगा। कब होगा, when the current through the other coil, जो दूसरी कोयल है उसमें से जो करंट पास आउट हो रहा है उसके change, coil changes at the rate of one ampere per second. अगर उस करंट के बदलने की दर क्या है, वन एम्पियर पर सेकेंड है। दैट मीन्स अगर D I by D T की value one ampere per second है, डी आई की वैल्यू वन एम्पियर और डी टी की वैल्यू वन सेकेंड, तो उस वक्त आपका एम क्या होगा, ई टू के बराबर होगा। उसी चीज़ को थ्योरेटिकली इन्होंने बताया, एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं इसको। Hence the coefficient of mutual induction of the given pair of the coil, जो आपको कोयल का पेयर दिया गया है उसका जो Mutual Induction है उसका गुणांक एम किसके बराबर होगा, is equal to the E M F induced in one coil. एक कोयल में जो ई एम एफ प्रोड्यूस हो रहा है उसके बराबर होगा जब दूसरी कोयल में जो करंट फ्लो हो रहा है उसके बदलने की दर क्या हो, वन एम्पियर पर सेकेंड हो। The unit of the mutual induction is also henry. Mutual induction की यूनिट भी क्या कहलाती है, हेनरी ही कहलाती है। This principle is used in transformer. अब जो ये Mutual Induction का जो सिद्धांत है ये आपका किस में यूज किया जाता है, ट्रांसफार्मर में यूज किया जाता है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, ये हम इसी यूनिट में, दैट मीन्स अपना जो टॉपिक चल रहा है Electromagnetic Induction, इसमें हम आगे डिस्कस करेंगे ट्रांसफार्मर के बारे में। तो इस चीज़ को ध्यान रखना यहाँ पे कि आपका जो ट्रांसफार्मर का जो बेसिक प्रिंसिपल होगा वो Mutual Induction ही होगा। तो यहीं पे अपना आज का टॉपिक कंप्लीट होता है। आज हमने mutual induction, self induction, Flemings right hand rule, Faraday का नियम और लेंज का नियम, इन सब के बारे में अच्छे से डिस्कस किया। Thank you.